हाय गाइस, आपके अपने चैनल SKM study पे आप सभी का स्वागत है। आज फिर से हाजिर है आपके सामने नए टॉपिक के साथ, नए जोश के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। जी हाँ दोस्तों, मेरे प्यारे बच्चों, आज हम किस किसकी कक्षा दस की पढ़ने वाले हैं। टेप टाइप यानी लेटर एप्लीकेशन लिखेंगे, इसमें एक एप्लीकेशन लिखेंगे और टॉपिक क्या होगा, चलिए टॉपिक को बता देते हैं और अच्छी तरीके से समझते हैं, लिखने के तरीके से उसकी संपूर्ण जानकारी जानते हैं और एक अच्छे वे में जानते हैं। सबसे पहले आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपनी इस SKM study को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ क्या करें, बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो के संबंध नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पर आए। तो आई होप मेरे प्यारे बच्चों आपको एक अच्छी तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा। आप लोग बस हमारे साथ बने रहिए, इस, इस स्टडी के साथ बने रहिए और भरोसा रखिए, आपको एक अच्छे वे में अच्छी तरीके से तैयारी कराई जाएगी, जो का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपको बताए जाएंगे। आपके एग्जाम में हूबहू क्वेश्चन यानी ये प्रश्न मिलने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा टॉपिक क्या है, for improvement and sanitary conditions, यानी कि इम्प्रूवमेंट हमारे सैनिटरी कंडीशंस को क्या करना है, हमें इम्प्रूव करना है। क्या करना है, इम्प्रूव करना है। ठीक है, आगे चलते हैं। अब टॉपिक हमारा क्या है, किस टॉपिक पर हम लिखने वाले हैं, तो मेरे प्यारे बच्चों जान लीजिए, इसे आप समझ गए। आप जब एग्ज़ाम में बैठते हैं, आप इस चीज़ को अगर समझ गए, अगर इस चीज़ को आप समझ गए तो आपको एप्लीकेशन लिखने में बहुत ही आसानी होगी, क्योंकि अगर आप समझ गए कि इस टॉपिक पर हमें एप्लीकेशन लिखना है, कैसे लिखना है, तो आप लोग अपने से कुछ अगर ट्रांसलेशन मालूम रहेगा तो आप लोग लिख सकते हैं। ठीक है, लिखने की कोशिश करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। Write an application, write an application, एक एप्लीकेशन लिखिए to the chairman of the municipality, यानी जो म्यूनिसिपैलिटी के हमारे जो चेयरमैन हैं उनके लिए एक क्या लिखें, एप्लीकेशन लिखिए ऑफ योर सिटी और हेल्थ ऑफिसर रिक्वेस्टिंग, अपने सिटी के हेल्थ ऑफिसर के लिए रिक्वेस्टिंग करी है उसमें him to improve the sanitary conditions, यानी जो हमारे सैनिटरी कंडीशंस हैं, conditions in the part of, in the part of city you live in, यानी आप जहाँ रह रहे हैं वहाँ की जो, अ, सैनिटाइजिंग है, सैनिटाइजिंग होनी, सैनिटाइजिंग करना है, उसके लिए क्या लिखें, एक पत्र लिखें और अपने चेयरमैन को, ठीक है, अपने एरिया के चेयरमैन को, हेल्थ ऑफिसर को क्या लिखें, एक क्या लिखें, एक एप्लीकेशन लिखें। चलिए स्टार्ट करते हैं और आगे जानते हैं कैसे लिखा जाता है एक अच्छे तरीके से। तो मेरे प्यारे बच्चों मेरे साथ बने रहिए और चैनल को शेयर भी करते रहिए। यहाँ पे क्या है, टू, टू सबसे पहले क्या लिखते हैं, टू लिखते हैं। उसके बाद क्या लिखते हैं, जिसको हमें लिखना होता है, कई बार मैंने बताया मेरे प्यारे बच्चों, जिसको जिसको हमें लिखना है एप्लीकेशन उसका यहाँ नाम लिखते हैं द चेयरमैन. क्या करते हैं, द चेयरमैन म्यूनिसिपल बोर्ड ऑफ गोरखपुर, यानी कि जो हमारे यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं, प्रयागराज, मिर्ज़ापुर, यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। तो क्या लिख सकते हैं, म्यूनिसिपल बोर्ड गोरखपुर रिस्पेक्टेड, यानी कि यहाँ पे जो हमारा म्यूनिसिपल बोर्ड कहाँ है, गोरखपुर का है, ठीक है। आगे चलते हैं, रिस्पेक्टेड सर, सर यानी रिस्पेक्टेड सर, या यहाँ पे क्या हो सकता है, मैडम भी हो सकता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिस्पेक्टेड सर या मैडम। आगे चलते हैं, आगे क्या है, I beg to draw your kind attention, मैं आपको एक ध्यान दिलाना चाहता हूँ इस तरफ, यानी कि मैं आपसे एक ध्यान दिलाना चाहता हूँ कि to the hygienic conditions in in Subhash Nagar, यानी कि जो हमारे सुभाष नगर है यहाँ पे क्या है कि एक हाइड्रोजनिक कंडीशन बन गई है। यहाँ पे ज़्यादातर मच्छर उत्पन्न हो गए हैं, या यहाँ पे क्या है कि हमारे जो सुभाष नगर है यहाँ पे ये क्या है कि एक हाइड्रोजेनिक अनहाइड्रोजेनिक यानी कि जो हमारा पर्यावरण है वहाँ पे क्या होगा, दूषित हो गया है, इन गोरखपुर में है, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। आगे चलते हैं, the drains are not cleaned, यानी जो हमारे ड्रेन्स हैं वो क्लीन नहीं होते हैं रेगुलरली, यानी कि जो हमारे नाला वाला हो जहाँ से पानी आपका क्रॉस करता है पूरे पूरे एरिया का, वो क्या है कि यहाँ पे क्लीन नहीं है। क्या है, क्लीन नहीं है, ठीक है, क्लीन नहीं है। तो जिससे क्या होता है कि so so the dirty water collects and stinks badly. हमें क्या करते हैं कि जो हमारे गंदे वाटर्स हैं क्या करते हैं, हमें बहुत ही ज़्यादा क्या करते हैं, प्रभावित कर रहे हैं। There are heaps of rubbish and garbage here, यानी कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्या है, कूड़े करकट इकट्ठे हो गए हैं। यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्या हो गए हैं, कूड़े करकट क्या हो गए हैं, इकट्ठे हो गए हैं। एंड there in streets, यहाँ पे गलियों में क्या है, गली, यहाँ की गलियों में बहुत ज़्यादा कूड़े करकट क्या हो गए हैं, इकट्ठे हो गए हैं। द द गटर्स, जो हमारे गटर्स हैं, आर चोक्ड इन यानी कि fully fully water overflows the road, यानी कि जो हमारे गटर्स हैं इस कारण क्या होते हैं, फुल लोड हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, फुल लोड हो जाते हैं, जिससे कि जो हमारा पानी है, जो वाटर है, क्या होता है कि सड़क के ऊपर क्या होता है, बहने लगता है। क्या होने लगता है, सड़क के ऊपर क्या होता है, बहने लगता है। तो दोस्तों आप यानी कि आप जो म्यूनसिपालिटी के जो हमारे हेल्थ ऑफिसर हैं उनको एक पत्र लिख रहे हैं, जिसमें आप क्या कह रहे हैं कि यहाँ पे जो हमारे एरिया के हैं, एरिया में क्या है कि आ, हमारे जो गलियाँ हैं उसमें और जो नाले हैं उसमें क्या है, बहुत ज़्यादा कचरा फंस गया है, जिसकी साफ़ सफाई नियमित तरीके से नहीं हो रही है, जिससे कि यहाँ पे जब बरसात होती है, बरसात का मौसम होता है, तो वहाँ पे क्या होता है, गलियों में और सड़कों पर पानी भर जाता है। कहाँ पर, सड़कों पर पानी क्या होता है, भर जाता है, जिससे कि हमारे आने जाने में बहुत ही क्या होती है, परेशानी होती है, ठीक है। आगे चलते हैं।
We find in a hard to live, हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, बहुत ही कठिन जीवन यापन कर रहे हैं। आप इस यानी यहाँ पे जो है क्या हम कर रहे हैं, बहुत ही कठिन, फाइंड यानी कि वी माने हम, फाइंड माने, फाइंड मीन्स होता है इन हार्ड, यानी कि फाइंड इन हार्ड मीन्स क्या होता है कि कठिन जीवन यापन, टू लिव, लिव मीन्स कहता है जीना, इन सच अनहाइजीनिक कंडीशन, जो हमारी जो पर्यावरण असंतुलित हुआ है, यानी कि जो हमारे यहाँ गंदगी है, इससे क्या है कि हाइजेनिक का मतलब क्या है कि अनहाइजेनिक का मतलब क्या हुआ कि अनियमित तौर से, ठीक है, अनियमित स्थिति से, यानी कि जो हमारे कूड़े करकट इकट्ठे हो गए हैं, इससे क्या है कि हमारे जीने में परेशानी हो रही है और हम लोग बहुत कठिन से जीवन यापन कर रहे हैं। तो आप इसके बारे में आगे चलते हैं। आगे क्या है कि इन, इन देयर फॉर आई, आई माने कि मैं इसलिए, आई देयर फॉर मैं इसलिए, रिक्वेस्ट यू टू अरेंज, आपसे, आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप अरेंज करें for proper, proper cleanliness in our area, आप हमारे एरिया में प्रॉपर मतलब एक अच्छे वे से, क्लीननेस मीन्स क्या होता है, क्लीननेस मीन्स क्या होता है कि आप उसकी साफ़ सफाई, इन our area की साफ़ सफाई, हमारे एरिया की साफ़ सफाई अच्छी तरीके से करें, ठीक है। Hoping for an early action, आशा करता है कि आप इसमें एक तुरंत ही क्या करें, एक्शन लें, बहुत ही जल्द तरीके से इसमें एक्शन लें, एक्शन लें इसमें, ठीक है। आपका क्या है कि आपका सिंसियरली यानी कि आपका, आपका आज्ञाकारी नागरिक, यहाँ पे योर सिंसियरली मीन्स क्या होगा, आपका आज्ञाकारी नागरिक, ठीक है, नागरिक, यहाँ पे क्या है, नागरिक, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे क्या है, इसमें लिखेंगे डेट, जिस डेट को आप लिख रहे हैं उस डेट को यहाँ पे डेट डाल देंगे और अच्छे तरीके से मेरे प्यारे बच्चों इसको पढ़ लीजिए, इसके अर्थ को समझ लीजिए ताकि आपको जानने में आसानी हो और एक अच्छी तरीके से पढ़ सकें। तो आई होप आशा करते हैं वीडियो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है तो हमारे चैनल SKM study को शेयर करिए, subscribe करिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आने वाली वीडियो के संबंधित नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पर सबसे पहले आए। तो
मोस्ट Important Question यानी क्लास टेंथ की, जी हाँ मेरे प्यारे बच्चों, क्लास टेंथ की मोस्ट Important Question, कक्षा दस की मोस्ट Important Question जो कि आपके एग्जाम में, हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपके कक्षा दस के एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं उसको हम अच्छी तरीके से पढ़ने की कोशिश करते हैं और समझाने की कोशिश करते हैं, आप लोग को समझ में आएगा ज़रूर, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, तो देख के चल पढ़ते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, सबसे पहला हमारा क्वेश्चन क्या है कि यहाँ पे देख सकते हैं आप, where did the ceremonies take place, can you name any public buildings in India that are made of sandstone. ठीक है, तो इसका ये आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, इसको आप देख लीजिए यहाँ पे। द सेरेमनी यानी कि द सेरेमनीज टुक प्लेस यानी कि took place in the lovely sandstone atmosphere, यानी कि जो सेरेमनी होती है वह क्या होती है कि एक अच्छे स्थान पर मनाई जाती है। It was formed by union buildings in in Pretoria, यानी कि ये क्या होता है कि इट वाज फॉर्म्ड, यहाँ बना होता है बाई यूनियन बिल्डिंग्स, एक यूनिक बिल्डिंग से बना होता है। ठीक है, some public building, some public buildings in India, कुछ पब्लिक यानी कि इंडिया में कुछ बिल्डिंग्स ऐसी हैं made of sand sand stone, यानी कि जो पत्थर के यानी बालू के जो पत्थर होते हैं, बालू के जो पत्थर होते हैं, बालू आप जानते हैं सैंड मीन्स क्या होता है, बालू, बालू के पत्थर से क्या होती है कि बनी होती है। ठीक है, तो यहाँ पे सैंड स्टोन का मतलब है sand stone are the Red Fort, जैसे कि आप क्या बना है रेड फोर्ट होता है। ठीक है, रेड फोर्ट है और क्या है राष्ट्रपति भवन जो हमारा है और जो पार्लियामेंट हाउस है, ये सब किससे बना है, सैंड स्टोन से बना हुआ है, जहाँ पे हम अपनी सेरेमनी या कोई फंक्शन को मनाते हैं। जी मेरे प्यारे बच्चों, तो इसको आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, अगला क्वेश्चन क्या है मेरे प्यारे बच्चों, देख लीजिए। यहाँ पे अच्छी तरीके से आप लोग को बताएंगे, एक अच्छे वे में अच्छी तरीके से आपको समझाने की कोशिश करेंगे ताकि आपको कोई चीज़ छूटे ना, और समझते रहिए, मेरे साथ बने रहिए, इस चैनल को शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, अपने दोस्तों को भी बताइए हमसे जुड़ने के लिए, इस SKM study से जुड़ने के लिए, और बहुत ही अच्छे वे में आपकी तैयारी कराई जाएगी। तो यहाँ पे क्या है, why are why were two national anthems, यानी कि why were two national anthems. ठीक है, तो यहाँ पे एंथम सॉन्ग यानी कि कौन कौन से दो नेशनल सॉन्ग्स हैं, तो, तो आगे चलते हैं। टू नेशनल एंथम्स, दो राष्ट्रीय songs, one of the blacks and other of the whites were sung to end racial prejudice, यानी कि prejudice it signified equally of both the races. ठीक है, तो अलग अलग जगह पे क्या करते हैं, मनाते हैं अपना के राष्ट्रीय नेशनल एंथम्स। ठीक है, इसको आप समझ में गए होंगे। आगे चलते हैं, what does in the world of what does what does in the world of possessions mean, यानी कि क्या पोजेशंस मीन, यानी कि अपनी आपके संस, अपने आप जो वर्ल्ड है, वर्ल्ड की स्थिरता का नियम क्या है, क्या नियम है उसका। तो इट मीन्स दैट, इसका मतलब है कि we are living in a world of materialism, यानी कि इट मीन्स दैट इसका मतलब है कि वी आर लिविंग, हम रह रहे हैं in a world of materialism, यानी कि जो पदार्थिक संसार में हम रह रहे हैं। टुडे वर्ल्ड इनकरेजियस मटेरियल, यानी कि encourages materialism and a sense of possessions, ठीक है, पोजीशंस, ठीक है, ये चीज़ें हैं अपने, यानी कि जो का है कि इनकरेजियस मटेरियल्स मटेरियलिज्म, जो हमारे जो साहसिक क्या है, जो पदार्थ हैं, in a sense of possessions, यानी कि जो क्या है वह स्थिरता के नियम है, उसको स्थिरता के सम, समान हम ले सकते हैं, ठीक है। So if the if the boy है if the boy has a grow up in this world, यानी कि इस इसलिए इस संसार में क्या करता है कि वह बढ़ता है, ठीक है, लड़के कोई बढ़ते हैं, ठीक है। ही मस्ट लर्न, और क्या करते हैं उन्हें पढ़ते हैं कि loss is also an integral part of life, यानी कि बढ़ना क्या है उनका एक संसारिक नियम है, बढ़ना क्या है इसका एक संसारिक नियम है, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। आगे चलते हैं, आगे क्या है हमारा, हु डज, यानी कि who does I refer to in this story, यानी कि ये कोई कहानी है, इसमें क्या कहा गया है कि आई इन दिस स्टोरी, मैंने इस स्टोरी में क्या सीखा, refers to James Herriot the veterinary surgeon, ठीक है, क्या है वहाँ, यानी कि वह क्या है स्टोरी, वेटनरी क्या है, वह सर्जन है, क्या है, वेटनरी सर्जन है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे क्या है हमारा, it is the narrator as rich as Tricki's mistress, ठीक है, it the narrator as rich as Tricky mistress, तो इसका क्या हो जाएगा कि नो नो द नरेटर, नहीं, no the narrator is not as a rich as a threat threat mistress, ठीक है, यानी कि जो हमारा नरेटर है वह क्या है, धनी नहीं है जैसा कि थ्रीट है, ठीक है, ये कोई व्यक्ति का नाम है, ठीक है, इतना इसका ज़्यादा क्या है रचित नहीं है। आगे चलते हैं, what kind of a person is her husband, यानी कि what kind of a person is her husband, यानी कि आपके जो पर्सन का हस्बैंड है वह कैसा होना चाहिए, तो her husband is a very simple, यानी कि उसका हस्बैंड कैसा है, वेरी सिंपल है, सिंपल है, ठीक है, सिंपल हार्टेड पर्सन, यानी कि बहुत साधारण हृदय का व्यक्ति है, क्या है, बहुत साधारण हृदय का व्यक्ति है। ये कोई चैप्टर है उसकी कहानी का लिया गया है मेरे प्यारे बच्चों, और आपकी ये पूरे सिलेबस से क्वेश्चन लिया गया जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप एग्जाम में जाएंगे यहीं क्वेश्चन रट कर अगर लिख देंगे तब भी आपको पास कर दिया जाएगा, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। तो आप इसको इस तरीके से समझे चलिए और अच्छी तरीके से इसको लिखते भी चलिए ताकि आपको कोई समझने में आगे दिक्कत ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे एक अगला क्या है कि he is an ordinary person, यानी कि वह एक ऑर्डिनरी साधारण पर्सन है, ठीक है। ऑर्डिनरी मतलब एक ऑर्डर मतलब क्या होता है, एक कहते एक एक अच्छी तरीके से रहन सहन उनका क्या है, बहुत अच्छा है, ठीक है। वह एक बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, एक तरीके से ये ले सकते हैं। और he is a caring husband, यानी वह मेरे क्या करते हैं, मेरी चिंता करते हैं, क्या करते हैं, मेरी देखभाल करते हैं, मुझसे मेरी केयर करते हैं, ठीक है, मेरी क्या करते हैं, केयर करने वाले पर्सन हैं। He always want to see M M M E Loisel, यानी कि वह मुझे अपने साथ हमेशा देखना चाहते हैं, मुझे वह हमेशा क्या देखना चाहते हैं, वह मुझे हमेशा अपने साथ क्या करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, इसको समझ में आ रहा होगा तो समझ आ रहा होगा तो मैं शेयर करते चलिए चैनल को, प्लीज़ रिक्वेस्ट है शेयर करते चलिए और सब्सक्राइब भी करते चलिए और बेल आइकन को भी दबाते चलिए ताकि आने वाली वीडियो की जो समस्त नोटिफिकेशन है आपकी स्क्रीन पर आए। तो मेरे प्यारे बच्चों आगे चलते हैं। M and M M E Loisel decide to borrow a diamond necklace, यानी कि जो पति पत्नी हैं इन्होंने क्या किया, डिसाइड किया कि हम एक क्या लेंगे, डायमंड नेकलेस लेंगे। क्या लेंगे, डायमंड नेकलेस लेंगे। It is from her friend M M E Forester, यानी जैसा कि उससे क्या लिया है, it is from her friend, वहाँ उसके फ्रेंड से एम ई फॉरेस्टर जो कि वहाँ क्या है, फॉरेस्टर है, ठीक है, उसकी तरह लेना है। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ क्वेश्चन आपको बहुत ज़्यादा समझ में आ गए होंगे। यह क्वेश्चन आपके क्लास ट्वेल्थ के क्वेश्चन थे जो कि बहुत ही टेंथ के क्वेश्चन से जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। N C R T pattern पर टोटल है दोस्तों, यह इंग्लिश का है, ठीक है, ये टोटल आपके क्वेश्चन थे। तो आशा करते हैं वीडियो आप लोगों को ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर मेरे प्यारे बच्चों वीडियो पसंद आती है तो आप लोग हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और हाँ मेरे प्यारे बच्चों, इसके लास्ट में कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा कहाँ नहीं समझ में आया, कैसे नहीं समझ में आया, तो मैं आपको अगले वीडियो में ज़रूर उसकी क्वेरी सॉल्व कराएंगे।
तो मेरे प्यारे बच्चों, Noon Academy, जी हाँ Noon Academy, यह इंडिया की सबसे पहली ऐसी आपकी प्यारे बच्चों ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है, सोशल ई लर्निंग प्लेटफॉर्म, जो कि आपको पूरा पूरा फ्री में पढ़वा रही है। चाहे वर्कशॉप हो, चाहे फुल सिलेबस हो, N C E R T pattern पे नीट की तैयारी हो, नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ की पढ़ाई हो, तो आप नून एप्लीकेशन को प्यारे बच्चों प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड करना, जो कि पूरा पूरा आपको फ्री में कोर्सेज चला रही है। अभी तक फ्री में कोई नहीं दे रहा है, लेकिन Noon Academy प्यारे बच्चों फ्री में पूरा पूरा कोर्स मिलता है, और वो भी लाइव में। जी हाँ, लाइव आपको इस पर टीचर्स जो होते हैं, बेहतरीन टीचर्स, टॉप टीचर्स आपको पढ़ाते हैं। और प्यारे बच्चों Noon Academy पे मेरा भी लाइव कोर्सेज चल रहा है। जी हाँ, लाइव कोर्सेज चल रहा है, जो कि मैं बायोलॉजी कवर कर रहा हूँ। और ये बायोलॉजी प्यारे बच्चों आपको नीट जैसे M B B और डॉक्टर बनने के लिए बहुत ही आपको वहाँ पे हेल्प करेगा और पूरा पूरा कोर्स कंप्लीट करवाएंगे जो सी जो कि डेली चार से पाँच पी एम पर अभी चल रहा है और क्लास इलेवेंथ वाले क्लास इलेवेंथ की बायोलॉजी पढ़ा रहे हैं। तो फटाफट जाके ज्वाइन करेंगे, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके आपको फटाफट Noon Academy पर हमारे कोर्स को ज्वाइन कर लेना है।
आज हम किस टॉपिक पढ़ने वाले हैं और क्या पढ़ने वाले हैं? जी हाँ मेरे प्यारे बच्चों, आज कक्षा दस की दस की हम लेटर्स पढ़ने वाले हैं। लेटर्स के बारे में जानने वाले हैं, लेटर कैसे लिखा जाता है। लेटर को एक अच्छे वे में लिखेंगे और अच्छी तरीके से जानेंगे और उसके टॉपिक के बारे में समझेंगे। अगर आप टॉपिक समझ गए, अगर आप टॉपिक समझ गए तो आप क्या करेंगे, लेटर को बहुत ही आसानी तरीके से लिख सकते हैं। क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं मेरे प्यारे बच्चों। चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं किस पर हमें लेटर्स लिखना है, कैसे लिखना है। और आप कभी भी लेटर लिखें तो इसी तरीके से लिखें। आपको मैं वादा करता हूं कि आपको हंड्रेड से hundred percent number letters writing में मिलेंगे। और चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम जानते हैं किस टॉपिक पर हमें लेटर्स लिखना है। तो यहाँ पे क्या दिया है, write an letter to your father. अपने पिता के लिए एक पत्र लिखें, यानी अपने पिता को एक पत्र लिखें। क्या लिखें, एक पत्र लिखें, लेटर लिखें, लेटर लिखें। Explaining why you could not get, get marks in English, यानी कि आप क्यों इंग्लिश में अच्छे मार्क नहीं पा सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप समझ सकते हैं मेरे प्यारे बच्चों किस पे लेटर्स लिखना है कि आप एग्ज़ाम में, एग्ज़ाम में इंग्लिश में आप अच्छे मार्क्स क्यों नहीं प्राप्त कर सकते हैं, करते सकते हैं। इसके लिए आपको एक्सप्लेन करना है, अपने पिताजी को एक लेटर लिखना है। यहाँ पे क्या लिखना है, चलिए स्टार्ट करते हैं, आगे चलते हैं। यानी कि आपका सबसे पहले यहाँ क्या लिखेंगे, एड्रेस लिखेंगे। क्या लिखेंगे, एड्रेस लिखेंगे। यहाँ पे एड्रेस को लिख देंगे। एड्रेस जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल तौर पे मैं आपको बताता हूँ, four seven six mission compound westerns, ठीक है। और यहाँ पे कुछ भी पता लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे लिख सकते हैं यू प्रयागराज यूपी, ठीक है, प्रयागराज यूपी, यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं मेरे प्यारे बच्चों। चलिए आगे जानते हैं आगे क्या है कि यहाँ पे, यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, आप अपना एड्रेस लिख सकते हैं जिस एड्रेस को आपको लिखना है। आगे चलते हैं, आप यहाँ पे अब लेटर किसको लिख रहे हैं, अपने पिताजी को लिख रहे हैं। किसको लिख रहे हैं, अपने पिताजी को लिख रहे हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, रिस्पेक्टेड फादर। क्या लिखेंगे, रिस्पेक्टेड फादर। क्या लिखेंगे, respected father. You will be glad to know, हमें जानकर यह खुशी हुई, you will be glad to know, हमें जानकर खुशी हुई कि I have secured 99 marks in maths and 92 marks percent marks in science. हम आपका यहाँ जानकर खुशी होगी, मेरे पिताजी यहाँ का लिख रहा है कि पिताजी आपको जानकर यह खुशी होगी कि I have, मैंने स्कोर किया है, कितना स्कोर किया है कि मैंने 99 मार्क्स इन मैथ, मैथ में मैंने क्या किया है कि 99% लाया है और 92 मार्क्स, 92% मार्क्स किसमें लाया हूँ, साइंस में लाया हूँ, ठीक है। हाउ ईवर, हाउ ईवर इसलिए मैं कैसे, I could not not get good marks in English, मैं इंग्लिश में अच्छे मार्क्स नहीं पा सका, नहीं पा सका। बट लेकिन you need not worry this account, इसके लिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। मेरे प्यारे बच्चों इसको समझते चलिए, आप लोग अच्छी तरीके से लिख लेंगे, ठीक है। इसके लिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। I could not get good marks in English because, मैंने, मैं इंग्लिश में अच्छे मार्क्स, अच्छे मार्क्स यानी गुड मार्क्स कुड नॉट नहीं पा सका, क्योंकि, बिकॉज, क्योंकि ये हमारा क्या है मेरे प्यारे बच्चों, ये हमारा है प्रीपोजिशन। क्या है, प्रीपोजिशन। अच्छी तरीके से समझ चलिए, क्योंकि I could not spare enough time for study, मेरे पास इंग्लिश पढ़ने के लिए पर्याप्त समय नहीं बचा, यानी कि मैं इतना समय नहीं बचा कि मैं इंग्लिश में अच्छे यानी कि अच्छी तरीके से पढ़ सकूँ, ठीक है। ये एक्सप्लेन कर रहा है अपने पिताजी को कि मैंने क्यों इंग्लिश में अच्छे मार्क्स नहीं प्राप्त किया, ठीक है। आगे चलते हैं हम। Most of my my, my times was consumed by maths and science, यानी कि मेरा ज़्यादा से ज़्यादा समय मैथ्स और साइंस में क्या हुआ कि व्यय हो गया या चला गया, मैंने इसकी तैयारी में ज़्यादा समय लगा दिया। बट लेकिन since I have mastered math in science, ये सिंस इसलिए मैं क्या हूँ कि आई हैव मास्टर्ड, मैं मैथ और साइंस का मास्टर्ड हूँ, मैंने उसमें क्या हुआ हूँ अच्छी तरीके से मार्क्स प्राप्त किया हूँ, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। आगे चलते हैं, आगे क्या है कि नाउ यानी कि अब मैं यानी कि I shall give more time to English, मैं क्या करूँगा कि अब ज़्यादा से ज़्यादा समय किसमें दूंगा, इंग्लिश में दूंगा। किसमें दूंगा, इंग्लिश में दूंगा, ठीक है। इससे मैं अधिक से अधिक स्कोर कर सकूँगा, ठीक है। एक बार फिर से जान लीजिए मेरे प्यारे बच्चों, मैंने क्या समझाया यहाँ पे, you will be glad to know, यानी कि आप फिर से एक बार समझ लीजिए, you will be glad to know, आपको यहाँ जानकर खुशी होगी कि दैट आई हैव स्कोर्ड, मैंने यानी स्कोर किया है 99% मार्क्स इन मैथ, मैथ में 99% और एंड और 92 मार्क्स किसमें, साइंस में। However I could not, could not good marks in English, मैं इंग्लिश में अच्छे मार्क्स नहीं प्राप्त कर सका।
लेकिन you you need not worry, आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। I could not get good marks English, मैं इंग्लिश में अच्छे मार्क्स नहीं प्राप्त कर सका क्योंकि I could not spare enough time for this study, इसके लिए मेरे पास पर्याप्त समय नहीं बचा। Most of my time was consumed by maths and science, मेरा ज़्यादा से ज़्यादा समय मैथ्स और साइंस में कंज्यूम हो गया। बट लेकिन since I have mastered math and science, मैं मैथ और साइंस का मास्टर हूँ। नाउ अब, अब I shall give more time, मैं अब अधिक समय दूंगा, मैं अधिक समय दूंगा इंग्लिश में, किसमें, इंग्लिश को दूंगा अधिक से अधिक समय। I hope I shall make, I hope मैं आशा करता हूँ कि आई शैल, आई शैल आगे क्या है मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर, I shall make up, I shall make up for it and fare, fare well in this subject in the coming examination. मैं आने वाले इंग्लिश के क्या करते हैं कि up for fare well this subject in a coming examination, आने वाले एग्ज़ाम में मैं अधिक से अधिक इंग्लिश में अधिक से अधिक नंबर पाने की कोशिश करूंगा, जिससे आपको फिर से यानी मैथ और साइंस की तरह मेरा नंबर देखकर आपको अच्छा लगे। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, इसको आप समझ लीजिए और अच्छे वे में समझ सकते हैं, आप लोग समझ चुके होंगे। तो आशा करते हैं कि आई होप कि आपको यह वीडियो बहुत अच्छी लग रही होगी। अगर अच्छी लग रही हो तो ठीक एक बार सभी लोग लाइक कर दीजिए और चैनल को शेयर भी करते रहिए, और जो भी नए हैं चैनल को subscribe भी करते रहिए। ठीक है, आगे चलते हैं। Please convey my regards to mother, यह मेरे माता जी को यानी कि regards to mothers to mothers, ठीक है, मेरे, मेरी माता जी को भी इसमें रिगार्ड्स कन्वे मीन्स क्या होता है कि सूचना दीजिए। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे क्या है कि हमारा योर लिविंग सन, आपका, आपका प्यारा बेटा। अपने यहाँ पे अपना नाम लिख देना है, नेम लिख देना है। ठीक है, यहाँ पे अपना नाम लिख देना है। ठीक है, यहाँ पे अपना नाम लिख दीजिए और यहाँ पे क्या लिखना है, डेट लिखनी है। क्या लिखनी है, डेट लिख देना है। तो दोस्तों आई होप कि यह वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो हमारे चैनल SKM study को subscribe कर लीजिए।
कक्षा दस, जी हाँ मेरे पे बच्चों, कक्षा दस यानी क्लास टेंथ की लेटर लिखने वाले हैं। लेटर ऑफ थैंक्स, धन्यवाद के लिए एक नया चीज़ है आपके यहाँ सामने, एक नए टॉपिक के साथ, यानी कि लेटर ऑफ थैंक्स। किस पे? लेटर ऑफ थैंक्स, किसी को धन्यवाद देने के लिए हम क्या करेंगे, एक लेटर लिखने वाले हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, हम कैसे लिखेंगे, किस उसका लिखने का तरीका क्या रहेगा, चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। सबसे पहले हमारे चैनल पर नए हो तो इस SKM study को क्या कर लें, subscribe कर लीजिए साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो के संबंध नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पर सबसे पहले आए। तो मेरे प्यारे बच्चों, तो सबसे पहले इसमें क्या पढ़ते हैं, टॉपिक। हम किस लिए उसको विश करने जा रहे हैं या धन्यवाद देने जा रहे हैं, तो आइए हम टॉपिक के बारे में जान लेते हैं। टॉपिक हमारा क्या है, you have receive a birthday gift, यानी कि आप किसी को बर्थडे गिफ्ट दे कर आए हैं। आप जैसे कि कहीं पे गए बर्थडे में, इसको भी समझ लीजिए, आप कहीं बर्थडे पे गए हैं और किसी को बर्थडे गिफ्ट देकर आए हैं। क्या करके आए हैं, बर्थडे गिफ्ट देकर आए हैं, ठीक है। तो जब आप वहाँ से देकर आए हैं, उनने क्या किया है, रिसीव किया है, उस बर्थडे गिफ्ट को रिसीव किया है। और आप कोई भी जब गिफ्ट देते हैं तो अपना क्या लिखते हैं, वहाँ अपना नाम लिख देते हैं। क्या लिख देते हैं, नाम लिख देते हैं, नेम लिख देते हैं। इसको इंग्लिश में क्या कहें, नेम लिख देते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो उससे आपको पहचान गया वो, ठीक है। इसलिए आपको वहाँ क्या लिखा है, एक पत्र लिख रहा है, लेटर लिख रहा है धन्यवाद देने के लिए। <clears throat> तो मेरे भाई बच्चों, यहाँ पे आप देख सकते हैं, sorry, from your sister and या अंकल, फ्रॉम और योर सिस्टर एंड अंकल, आपसे, आपके सिस्टर यानी कि बहन और या चाचा जी से, से यानी गिफ्ट मुझे मिला। बर्थडे गिफ्ट किससे मिला हमसे, आपके चाचा जी। यहाँ किसी कोई भी नाम जो देगा यहाँ आपको उसी का नाम लिखना है, ठीक है, लिखना है। Write a letter to her thanking for her for the same, यानी कि मेरे इस बर्थडे को और भी अच्छा बनाने के लिए धन्यवाद देना है उनको, जो बनाने के लिए धन्यवाद जो आपने गिफ्ट दिया था, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं आगे क्या पढ़ना है हमें। तो यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया हो किस टॉपिक पे हमें लिखना है लेटर। तो आपको फिर, फिर से बताना चाहूँगा कि आपका बर्थडे है, किसी ने आपके लिए गिफ्ट भिजवाया है, आप उसको धन्यवाद देने के लिए क्या करना है, एक पत्र लिख रहे हैं, ठीक है। एक पत्र क्या कर रहे हैं, लिख रहे हैं, ठीक है। Write a letter to her thanking her for the same, यानी कि चलो ये तो पढ़ चुके हैं हम लोग, आगे पढ़ते हैं। सबसे पहले मेरे प्यारे बच्चों, इसका थोड़ा पैटर्न अलग होता है। आप किसी को थैंक यू धन्यवाद देते हैं तो इसका पैटर्न थोड़ा मेरे प्यारे बच्चों अलग होगा। इसका पैटर्न क्या होगा, यहाँ पे क्या लिखेंगे, सबसे पहले क्या लिखेंगे, पता लिखेंगे। क्या लिखेंगे, एड्रेस लिखेंगे जहाँ हमको लिखना है, जैसे कि 145 जैन नगर मेरठ। यहाँ पे हमें पत्र लिखना है, जिस जगह पे हमें लिखना रहता है वहाँ पे हम वहाँ का पता यहाँ पे डालते हैं, ठीक है। यहाँ पे पता हम यहाँ पे डालते हैं। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, 145 नहीं, अपना पता यहाँ पे आप डालेंगे। कहाँ लिखे, किसका पता डालेंगे, अपना पता यहाँ पे आप डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, 145 जैन नगर मेरठ, और यहाँ पे क्या लिख देंगे, उसके बाद नीचे डेट डाल देंगे किस डेट पे आप लिख रहे हैं, ठीक है।
आपने आपको जिसने आपको गिफ्ट दिया, अब उसका यहाँ पे क्या लिखेंगे, रिस्पेक्टेड अंकल, सिस्टर, ब्रदर, कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे फ्रेंड भी हो सकता है मेरे प्यारे बच्चों। तो इसको आप लोग ये चीज़ें समझ लीजिए, ठीक है, समझ लीजिए। We all were wondered to see, यानी कि वी, वी ऑल वर, हमने सभी इसको देखा, wonder to see the badminton racket you sent me on my birthday, यानी कि अब मेरे बर्थडे पर आपने जो बैडमिंटन रॉकेट ये चीज़ें भेजी थी वह बहुत ही आश्चर्यचकित था मेरे लिए, बहुत ही आश्चर्य था, मैं उसे बहुत प्रसन्न हुआ, ठीक है। वंडर्ड मीन्स कुछ भी ले सकते हैं। आगे चलते हैं। Among all other gifts receive, यानी कि मैंने और भी गिफ्ट क्या किए, रिसीव किए, बाय मी, मी यानी कि मेरे द्वारा, ठीक है। योर्स इज़ द बेस्ट, यानी कि मेरे द्वारा बहुत सारे गिफ्ट क्या किए गए, रिसीव किए गए, बट लेकिन आपका गिफ्ट बेस्ट ऑफ वन, यानी कि आपका गिफ्ट सबसे में से अच्छा आपका गिफ्ट था, सबसे अच्छा में से आपका ये गिफ्ट एक था, ठीक है। It will remind me, it will remind me, यह मुझे याद रहेगा, क्या रहेगा, यह मुझे क्या रहेगा, याद रहेगा, of you and your love, आपके इस प्यार के लिए, ठीक है, आपके और आप, आपको आप याद रहेंगे, आप और आपका यह प्यार, ठीक है। एवरी इवनिंग व्हेन, प्रत्येक शाम को जब मैं I win, I when I will play badminton, मैं प्रत्येक शाम को क्या करता हूँ, बैडमिंटन खेलता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप और भी शब्द जोड़ सकते हैं अपने हिसाब से, जो भी आपके वर्ड होंगे यहाँ पे अपना वर्ड यहाँ पे आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखेगा, विथ, यानी कि विद बेस्ट रिगार्ड्स, एक, एक अच्छे क्या करते हैं पुरस्कार, पुरस्कार के लिए बीस बेस्ट, विद बेस्ट, एक अच्छे पुरस्कार के लिए आपको धन्यवाद देता हूँ, ठीक है, आपको धन्यवाद देता हूँ और पुरस्कृत करता हूँ, ठीक है। योर्स लवलिंग, यानी कि आपका प्यार, ठीक है, आपका प्यारा, जो भी आप जिसने आपको भेजा है वो आपका प्यारा ही होगा मेरे प्यारे बच्चों। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका प्यारा, ठीक है। तो यहाँ पे अपना नाम भी लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे अपना क्या लिख देंगे, नेम को लिख देंगे, तो आपका ये लेटर्स क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों। और अच्छी तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। और एक बार फिर से आपको समझाने की कोशिश करते हैं, फिर समझ लीजिए। सबसे पहले हम टॉपिक देख लेंगे, कौन सा टॉपिक हमें लिखना था। तो आप मेरा बर्थडे, जैसे आपका बर्थडे है तो आपके बर्थडे में किसी ने आपको गिफ्ट दिया, रिसीव किया उसने, उस गिफ्ट को आपने रिसीव किया और उसी के लिए आपको क्या करना है, धन्यवाद देना है, ठीक है। रिस्पेक्टेड अंकल, रिस्पेक्टेड अंकल क्या है, रिस्पेक्टेड अंकल।
यहाँ पे रिस्पेक्ट जिस, जिसने आपको दिया क्या करना है, उसका नाम लिखना है और यहाँ पे उसका क्या लिखना है, पता लिखना है, अपना क्या लिखना है, यहाँ पता लिखना है, ठीक है। आगे यहाँ पे क्या सारी कहानी लिख देना है कि मैंने आपका क्या किया, जो आपने रॉकेट और बैडमिंटन दिया था मैंने उसको देखा, ठीक है, क्या किया, देखा, और मेरे बर्थडे पे आपने जो दिया था। फिर उसके बाद क्या किया, यानी कि और, और, और भी गिफ्ट मैंने रिसीव किए, लेकिन आपका गिफ्ट क्या था, वन ऑफ द बेस्ट था, ठीक है। इट विल इवनिंग, यानी कि जब हम मैं प्रत्येक शाम को आपका बैडमिंटन क्या करता हूँ, खेलता हूँ, ठीक है, खेलता हूँ, या आपको समझ में आएगा। और आप भी शब्द अपने जोड़ सकते हैं, यहाँ पे कोई इशूज़ नहीं है, आप कोई भी वर्ड यहाँ पे लिख सकते हैं। विथ बेस्ट रिगार्ड्स, यानी कि आपके क्या करने, आपका यहाँ रिकॉर्ड बहुत अच्छा था, यानी कि आपके यहाँ प्यार के लिए कुछ भी कर सकते हैं। योर लवली, यहाँ पे अपना नाम लिख देंगे, आपका प्यारा, यहाँ पे अपना नाम लिख देंगे, तो ये आपका लेटर कंप्लीट हो जाएगा। स्टार्ट करते हैं आज नए टॉपिक के साथ, नए जोश के साथ। एक अच्छे वे में समझेंगे हम लेटर को कैसे लिखते हैं, लेटर कैसे लिखा जाता है। जी हाँ मेरे प्यारे बच्चों, आज क्या लिखेंगे, लेटर हम लिखने वाले हैं। लेटर को कैसे लिखा जाता है और किस तरीके से लिखा जाता है, चलिए हम आप समझने वाले हैं लेटर को लिखने के लिए। तो मेरे प्यारे बच्चों, जी हाँ, लेटर मीन्स क्या होता है, पत्र। आज हम आपको पत्र लिखना सिखाएंगे और किस टॉपिक को सिखाएंगे उस टॉपिक को बताएंगे और एक अच्छी तरीके से बताएंगे कैसे आप लिख सकते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, किस टाइप का लेटर कैसे लिखा जाता है उसको भी समझाने की कोशिश करेंगे आप लोगों को। तो मेरे साथ बने रहिए और इस SKM study पे आप नए हों तो इस SKM study को subscribe भी करते रहिए और चैनल को शेयर भी करते रहिए। तो मेरे प्यारे बच्चों, चलिए स्टार्ट करते हैं। टॉपिक हमारा क्या है, तो यहाँ पे हमारा सबसे पहले क्या पढ़ते हैं, टॉपिक। टॉपिक में मेरे प्यारे बच्चों क्या आता है, वहीं क्वेश्चंस आते हैं, आपको किस क्वेश्चन पे आपको करना है। तो क्या करना है, राइट अ लेटर, एक पत्र लिखें। क्या लिखें, एक पत्र लिखें to the education minister of state. अपने स्टेट के, स्टेट मीन्स क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, राज्य। क्या होता है, अपने राज्य के मिनिस्टर यानी कि मंत्री को, कौन कौन से मंत्री को, एजुकेशन मंत्री को, ठीक है, शिक्षा मंत्री, इसको क्या कहेंगे, शिक्षा मंत्री को एक, अपने राज्य के शिक्षा मंत्री को एक पत्र लिखें। किस पे पत्र लिखना है, requesting him to improve education facilities for, for graces in your area, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों किस पे लिखना है, यानी कि रिक्वेस्ट करना है अपनी एजुकेशन पॉलिसी को एक बेहतर बनाने के लिए अपने एरिया में। पर अपने शिक्षा मंत्री को एक पत्र लिखें अपने एरिया की जो शिक्षा व्यवस्था है, फैसिलिटी है, उसको क्या करने के लिए, अच्छा बनाने के लिए। तो मेरे प्यारे बच्चों, आप प्रश्न समझ गए होंगे और इसके बारे में आपके मन में ख्याल भी आ रहा होगा मैं कैसे इसको लिखूंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है हमारा, सबसे पहले क्या लिखेंगे मेरे बच्चों, क्या लिखेंगे, टू। क्या लिखेंगे यहाँ पे, टू लिखेंगे। टू लिखने के बाद क्या लिखेंगे, Education minister UP government Lucknow, यानी जो कहाँ लिखना है हमें, यूपी गवर्नमेंट लखनऊ। आप जिस भी राज्य में रह रहे हैं वहाँ के क्या, वहाँ के जो राजधानी है वहाँ के मिनिस्टर लोग बैठते हैं, तो आपको वहाँ का लिखना होगा। जैसे यहाँ पे क्या लिखा है कि the education minister Uttar Pradesh government Lucknow, क्या है, गवर्नमेंट लखनऊ। सब्जेक्ट में हम क्या डालेंगे उसके बाद मेरे प्यारे बच्चों, आइए सब्जेक्ट में भी हम डाल देते हैं ताकि अगर कोई भी आपका लेटर पढ़े तो अच्छी तरीके से उसको क्या हो जाए, समझ में आ जाए। ठीक है, तो आपको जहाँ भी नहीं समझ में आएगा आप कमेंट में कर दीजिएगा, मैं उसको सॉल्व करने की कोशिश करूँगा मेरे प्यारे बच्चों। चलिए स्टार्ट करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो requesting to improve educational facilities for यानी girls, girls in your area. ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, जी I R L girls. ठीक है, यहाँ पे गर्ल्स हो जाएगा। ठीक है, तो requesting to improve educational facilities, आपको क्या रिक्वेस्ट करना है, एजुके-, एजुकेशनल जो फैसिलिटीज़ है लड़कियों के लिए आपके एरिया में, उसको सुधारने के लिए, उस फैसिलिटीज़ को बढ़ाने के लिए क्या करना है, हमें एक एप्लीकेशन लिखना है अपने प्यारे बच्चों। तो सबसे पहले क्या करना है हमें, सर या मैडम, आपके जो मिनिस्टर होंगे वो सर होंगे या मैडम होंगी, उनके लिए क्या कर देंगे, सर या मैडम यहाँ पे लिख देंगे। मेरे प्यारे बच्चों मेरे साथ बने रहिए और अच्छी तरीके से हम आप लोगों को समझाएंगे, एक अच्छे वे में समझाएंगे। पेन ख़त्म हो गई तो क्या हुआ, लेकिन हम आपको पढ़ाएंगे। यहाँ पे क्या है, चलिए स्टार्ट करते हैं और पढ़ते हैं। We the रेजी-, residents of Lohia Nagar, यानी कि हम कहाँ रह रहे हैं, लोहिया नगर में रह रहे हैं। रेजिडेंस में ठहरना या रहना, ठीक है, ठहरना या क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, रहना होता है। रेजिडेंस मीन्स उसका। और आगे चलते हैं, है यानी कि Hapur road, Hapur road Meerut would like to draw your kind attention towards the improvement of educational facilities for girls in our area. यानी कि हम जहाँ रह रहे हैं, जैसे कि हम कहाँ रह रहे हैं, यानी कि Hapur road Meerut would like to draw your kind attention, मैं इस एरिया की तरफ आपका क्या ध्यान खींचना चाहता हूँ, टुवर्ड्स द इम्प्रूवमेंट, इम्प्रूवमेंट के, के लिए ऑफ एजुकेशनल फैसिलिटीज़, किसके लिए, एजुकेशनल फैसिलिटीज़ के लिए मैं आपका ध्यान इस ओर खींचना चाहता हूँ। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, ये अच्छी तरीके से आपको समझ में आ रहा होगा। फॉर गर्ल्स, यानी कि फॉर गर्ल्स लड़कियों के लिए, इन our area, अपने एरिया में लड़कियों के लिए जो शिक्षा एजुकेशनल जो सुविधा है मैं उसको बढ़ाना चाहता हूँ या उसको अच्छी से मैं अच्छे तरीके से उसको क्या करना चाहता हूँ और अच्छी ढंग से संचालित करवाना चाहता हूँ, ठीक है। ये आपको समझ में आ रहा होगा। मोस्ट ऑफ द रेसिडेंट्स यानी कि बहुत से, यानी most of residents in our area, बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्या रखते हैं, रेजिडेंट्स लोग ठहरे हुए हैं, belong to lower middle class society of society to they are unable to afford public school expenditures to to send their wards to get education in them. यानी कि इन अवर एरिया, हमारे एरिया में जहाँ से हम बिलोंग करते हैं वहाँ पे क्या करते हैं, लोअर मिडिल क्लास लोग, लोअर मिडिल क्लास लोग क्या करते हैं, निवास करते हैं, जो कि प्राइवेट स्कूल में अपनी फ़ीस को एक्सपेंड नहीं कर पा रहे हैं। इसलिए क्या करते हैं, there is only one government primary school. यहाँ पे क्या है, केवल एक ही प्राइमरी स्कूल है, गवर्नमेंट जो सरकारी स्कूल होती है केवल एक ही है। In which there are only two teachers. यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे क्या है, केवल क्या है, केवल क्या है यहाँ पे ये दो ही टीचर्स हैं। कितने हैं, दो ही टीचर्स हैं। For five classes, for five classes यानी पाँच क्लास के लिए केवल कितने टीचर्स हैं, टू टीचर्स ही हैं। सो इसलिए two teachers can not teach students properly, यानी कि दो टी दो टीचर हैं वो सभी बच्चों को अच्छी तरीके से नहीं पढ़ा पा रहे हैं। क्या कर रहे हैं, प्रॉपरली यानी कि प्रॉपर तरीके से नहीं पढ़ा पा रहे हैं, ठीक है। यानी टीचर्स फाइव क्या है मेरे बच्चों, यानी अच्छी तरीके से नहीं पढ़ा पा रहे हैं, ठीक है। यानी कि educational facilities are in inadequate in our area, इसलिए हमारे क्या है कि यहाँ पे जो एजुकेशनल एजुकेशनल जो फैसिलिटीज़ है वह बहुत क्या हो गई है, इन इनएडिक्वेट इनएडिक्वेट हो गई है हमारे एरिया में। तो आशा करते हैं आपको यहाँ समझ में आ रहा होगा। तो समझ में आ रहा होगा तो आप लोग एक बार लाइक कर दीजिए ज़बरदस्त तरीके से। और यहाँ पर आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि मैंने यहाँ क्या बताया है, किस बारे में लेटर लिखना था आपको, कैसे लिखना था, तो अच्छी तरीके से आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। आगे चलते हैं, आगे पढ़ते हैं, आगे क्या है हमारा। तो आगे जब पढ़ेंगे तो यहाँ पे क्या है कि बस अगर मोटा मोटा ले लें तो यहाँ पे क्या कहा गया है कि हमारे जो एरिया में एक प्राइम, जो हमारे एरिया में कई लोग, बहुत सारे लोग रहते हैं, नहीं लड़की जो फैसिलिटीज़ है बहुत सारे लोग रहते हैं। और यहाँ पे क्या है कि हमारे जो प्राइमरी स्कूल है, प्राइमरी स्कूल है उसके लिए सिर्फ क्या है, उसमें दो ही टीचर्स अवेलेबल हैं, जिस जो कि समस्त बच्चों को पढ़ाने में असमर्थ हैं, वो पढ़ा नहीं पा रहे हैं। इसलिए क्या है कि यहाँ पे आप इस स्कूल में, प्राइमरी स्कूल में दो टीचर्स की और व्यवस्था करिए। यहाँ तक तो हम पढ़ चुके हैं, जिससे कि हमारी एजुकेशनल फैसिलिटीज़ अच्छी हो सके या बेहतर हो सके। तो यहाँ तक आप समझ गए होंगे। अच्छा आगे चलते हैं।
I I accordingly request to you, मैं आपसे इस इस अकॉर्डिंगली मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि सेटअप वन मिडिल, यानी कि setup one middle and one inter college. यहाँ पे आप क्या करें कि एक मिडिल कॉलेज और एक इंटर कॉलेज, ठीक है, उसकी व्यवस्था करें। Girls in our area improve educational facilities for children, जो हमारे बच्चे हैं यानी कि छोटे छोटे बच्चे हैं और गर्ल्स लड़कियों के लिए स्कूल की व्यवस्था करें। आगे क्या पढ़ने वाले हैं हम, इसको आप लोग समझ गए होंगे कि हमारे एरिया में क्या करें, एक मिडिल स्कूल और एक इंटर कॉलेज खोलने की रिक्वेस्ट कर रहा हूँ मैं आपसे, ठीक है। यहाँ पे आगे क्या लिखेंगे, थिंकिंग यू, इसके बारे में सोचना, ठीक है, इसके बारे में सोचना, जो मैंने कहा है इसके बारे में क्या करना है आपको, सोचना है मेरे प्यारे बच्चों। यानी कि यहाँ पे क्या लिखना है, your thinking you. अगर आप किसी बड़े से बड़े को पत्र लिखते हैं तो वहाँ पे क्या करना है, सोचना पड़ता है, उससे क्या करना पड़ना है, बताना पड़ता है। आगे क्या है, योर फेथफुली, क्या है यहाँ पे, योर फेथफुली, क्या है, योर फेथफुली, और यहाँ क्या लिखना है, डेटेड, क्या डेट आपको उस दिन, उस दिन की डेट डाल देनी है, ठीक है। मैं एक नए टॉपिक पर आपको एक ऐसे राइटिंग लिखना बताऊंगा, वहाँ कौन सा टॉपिक है, क्लास, जी हमारे बच्चों क्लास टेंथ, कक्षा दस के जो भी हमारे बच्चे हैं हमारे साथ जुड़ जाइए, और क्लास बारह के भी बच्चे जो हमारे हैं जुड़ जाइए, ताकि ऐसे राइटिंग आप अच्छी तरीके से लिख सकें। मैं इतनी ऐसी राइटिंग करा दूंगा आप लोगों को कि आप लोग रटते रटते थक जाएंगे, और एग्ज़ाम में कोई भी कहीं से भी ऐसे राइटिंग पूछ लेता है तो आप लोग आसानी से उसको लिख सकते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं ऐसे राइटिंग बताने जा रहा हूँ, कौन से टॉपिक बताऊँगा उसको भी आप लोग नोट डाउन भी करते चलिए, साथ साथ मेरे साथ पढ़ते भी चलिए। तो मैं बताने वाला हूँ ऐसे राइटिंग, क्या मेरे प्यारे बच्चों, ऐसे राइटिंग, जी हाँ मेरे प्यारे बच्चों, मेरे लाल, मैं क्या बताने जा रहा हूँ, ऐसे राइटिंग किसकी, क्लास टेंथ की, किसकी, क्लास टेंथ की ऐसे राइटिंग बताने जा रहा हूँ। और किस टॉपिक को बताऊँगा, वो टॉपिक हमारा है अ पोस्टमैन, यानी कि डाकिया। डाकिया को आप लोग जानते होंगे, जो आपके घरों में अब तो शायद फ़ोन आ गया, आपको बहुत ही सुविधाएं हो गई, लेकिन पहले जो था मेरे प्यारे बच्चों, जो डाकिया होता था, आपकी जो चिट्ठी होती थी उसको पहुंचाता था घर घर। तो अब आजकल थोड़ा कम हो गया है, कभी कोई पार्सल होता है तभी होता है, लेकिन पहले क्या होता था, चिट्ठी भी लोग अपने संदेश को पोस्ट ऑफिस के द्वारा भेजा करते थे। तो मेरे प्यारे बच्चों, चलिए स्टार्ट करते हैं। उसकी क्या एड्रेस है, सबसे पहले क्या करेंगे, his address. और हाँ, जो हमारे पुराने बच्चे हैं वो चैनल को शेयर कर दीजिए, और जो भी हमारे नए बच्चे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि आने वाली वीडियो के संबंध नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पर आए। चलिए स्टार्ट करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं इसमें क्या चीज़ें हैं, कैसी हैं, कैसे इसको हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या है, his dress, उसकी ड्रेस क्या होगी, उसकी, उसकी पोशाक, This means क्या होता है? पोशाक। मेरे बच्चों हिंदी क्या होती है? पोशाक। क्या होती है? पोशाक होती है, ठीक है। आगे चलते हैं। Generally a postman wears a khaki uniform. Generally जो पोस्टमैन होते हैं वह क्या करते हैं? खाकी कलर की यूनिफॉर्म को पहनते हैं। क्या करते हैं? खाकी कलर की यूनिफॉर्म को पहनते हैं। He has a he has a teeter यानी कि वह क्या करता है? He has a leather bag. क्या करता है वह? हमेशा उसका क्या क्या रहता है? लेदर बैग रहता है। कि कौन सा बैग? लेदर बैग रहता है। ही कीप्स लेटर्स परचेस यानी कि parcels parcels and money orders in in it his hangs it across his shoulder. वह अपने कंधों पर क्या करता है? लिए रहता है, रखे रहता है लेटर्स, पत्र को, पार्सल्स को और मनी ऑर्डर्स को। मनी ऑर्डर्स को क्या करता है वह? अपने कंधे पर एक लेदर के बैग में रखे रहता है, ठीक है। हिज एजुकेशन, उसकी शिक्षा, उसकी शिक्षा क्या है मेरे प्यारे बच्चों? Earlier he was not highly qualified man, यानी कि वह प्रारंभिक से एक हाई मतलब कि हाईली क्वालिफाइड वाज not नहीं होता है, यानी कि हाईली क्वालिफाइड नहीं होता। उसके लिए क्या होता है? मैट्रिक पास यानी कि टेंथ क्लास तक वह पढ़ा लिखा होना चाहिए। बहुत इसमें हाई एजुकेशन की ज़रूरत नहीं होती है। But the now but the new new comes are graduate, लेकिन वह क्या होते हैं अब, लेकिन अब, लेकिन द न्यू अब क्या है कि नए में क्या है कि अब ग्रेजुएट होते हैं। क्या होते हैं? ग्रेजुएट होते हैं। They can read English Hindi and Urdu well. वे क्या कर सकते हैं? इंग्लिश, हिंदी एंड उर्दू अच्छी तरीके से पढ़ सकते हैं। क्या कर सकते हैं? वे हिंदी, इंग्लिश और उर्दू अच्छी तरीके से क्या कर सकते हैं? पढ़ सकते हैं। हिज वर्क एंड यूजफुलनेस, उसकी वर्क और यूजफुलनेस हमारे लिए क्या यूजफुल हो सकता है, ठीक है। A postman work is not easy, जो पोस्टमैन का वर्क होता है वह आसान नहीं होता। क्या होता है? आसान नहीं होता मेरे प्यारे बच्चों। आसान क्यों नहीं होता है मैं आपको बताऊंगा। He has to go on his duty whether is is rain is rain और शिवरिंग चिल और बर्निंग सन, यानी कि आप चाहे जाड़ा हो, गर्मी हो, धूप हो या बरसात हो, वह हर एक मौसम में आपका कार्य करता है, ठीक है। हर एक मौसम में अपनी ड्यूटी को वह निभाता है, यानी यह पोस्टमैन का कार्य होता है, चाहे जैसा ही मौसम हो, आपको चिट्ठी को पहुंचाना है तो पहुंचाना है। He goes to post office at about ten A M. वह क्या करता है, वह पोस्ट ऑफिस जाता है एट कब, अबाउट टेन ए एम, दस बजे, क्या सुबह दस बजे क्या करता है, पोस्ट ऑफिस जाता है। He sorts out letters of his area. वह क्या करता है, सॉर्ट आउट लेटर्स, सभी लेटर को बाहर निकालता है अपने एरिया को, अपने एरिया के सभी लेटर्स क्या करता है, बाहर निकालता है। मेरे बच्चों क्या करता है, बाहर निकालता है। और देन तब he puts seal on them, उसे क्या करता है, सील करता है, उसे मुहर लगाता है। Then he goes to deliver them, तब उसे क्या करता है, वह डिलीवर करने के लिए यानी पहुँचाने के लिए ले जाता है। क्या करता है, ले जाता है। He, he brings money orders, वह money orders to the people and gives them money, वह लोगों के मनी ऑर्डर्स को भी ले जाता है और उनको मनी ऑर्डर देने की देता है, गिव्स देम मनी, तो उनको पैसे देता है। पहले लोग दोस्तों जो पोस्ट ऑफिस से पैसे भी भेजा करते थे, ठीक है। अब तो ऑनलाइन हो गया, गूगल फ़ोन पे, बहुत सारी चीज़ें आ गई हैं जिससे आप पैसा भेज सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों इतना आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। आगे चलते हैं, आगे हम क्या पढ़ेंगे, आगे यहाँ पढ़ने वाले हैं हिज सैलरी। हिज सैलरी, उसकी सैलरी क्या होगी, सैलरी उसकी क्या है कि a postman is not so well, यानी कि a postman is not so well paid as hard his duties are. जितना कठिन उसकी ड्यूटीज़ है उसके अनुसार उसे हम क्या करते हैं, उसे हम उतना पे नहीं कर पाते हैं, सरकार उतना पे नहीं करती है। ही जनरल कंडीशन, यानी कि एक साधारण कंडीशन में a postman is very useful to every member of the society, यानी कि जो पोस्टमैन होता है यूजफुल होता है, यूजफुल होता है प्रत्येक member of society. His works hard, यानी कि उसका वर्क क्या होता है, कठिन होता है। क्या होता है, कठिन होता है। But he gets few holidays, लेकिन वह क्या करता है, कुछ छुट्टियाँ भी प्राप्त करता है। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पोस्टमैन की कहानी थी। आप पोस्टमैन पर कैसे निबंध लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं, मैंने आपको बताया, ठीक है। आप इसी तरीके से ऐसों को लिखेंगे और अच्छी तरीके से समझेंगे मेरे प्यारे बच्चों। तो आशा करते हैं यह वीडियो आप लोगों को पसंद आ रही है। आई होप पसंद बहुत आएगी। एक बार फिर से मैं इसको रिवीजन कर देता हूँ, आप लोगों को समझा देता हूँ। जैसे कि हम यहाँ पे क्या लिखे हैं, पोस्टमैन। इससे आपको पोस्टमैन पे लिखना है तो पोस्टमैन क्या क्या कार्य करता है ये आप लोग को पता होना चाहिए। जैसे कि उसका, उसकी ड्रेस कैसी होती है, ड्रेस के बारे में, उसकी एजुकेशन कितनी होती है, इसको आपको पता करना है। उसके बाद उसका वर्क हमारे लिए कैसे यूजफुल है। जैसे हम किसी को पार्सल भेजते हैं तो कोई पोस्टमैन क्या करता है, हमारे जो लेटर्स होता है या कोई हमारी मनी ऑर्डर्स होती है, वह दूसरे व्यक्ति को ले जाकर देता है। ठीक है, तो ये उसका कार्य है, उसकी यूजफुलनेस है। आगे चलते हैं, हिज सैलरी, उसकी सैलरी, उसकी सैलरी के बारे में जानेंगे, उसकी सैलरी कितनी होती है। जैसे कि हाँ, आप यहाँ जानेंगे कि उसकी सैलरी कितनी होती है। उसके बाद his general condition, उसकी जनरल कंडीशन क्या है। तो आई होप आपको पसंद आई होगी। है आज हम मेरे प्यारे बच्चों कक्षा दस, जी हाँ मेरे प्यारे बच्चों कक्षा दस की एसे राइटिंग पढ़ने वाले हैं। और इस एसे राइटिंग में हम क्या पढ़ेंगे, किस टॉपिक पढ़ने वाले हैं, चलिए जानते हैं और अच्छी तरीके से समझने का प्रयास करते हैं। ठीक है, तो मेरे प्यारे बच्चों सबसे पहले आप लोग जो नए हैं इस चैनल को क्या करें, शेयर कर दीजिए, और जो पुराने हमारे बच्चे हैं वो चैनल को क्या करें, शेयर कर दीजिए, और जो नए हैं वो चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो के संबंध नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पर आए। तो आगे चलते हैं, हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं। कौन सा टॉपिक पढ़ने वाले हैं? कक्षा दस में ऐसे राइटिंग आता है मेरे प्यारे बच्चों, जो आपकी कितना नंबर का आता है, छः नंबर का आता है। ठीक है, छः नंबर का आता है। और उस किस पे हम लिखने वाले हैं, माई बेस्ट फ्रेंड। क्या लिखने वाले हैं, माई बेस्ट फ्रेंड पर हम क्या लिखने वाले हैं, निबंध लिखने वाले हैं। तो आई होप, आशा करते हैं कि आप लोग इसे अच्छी तरीके से समझेंगे और लिखने का प्रयास करेंगे। आप इसे नोट डाउन भी कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले किससे, इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन मीन्स क्या होता है, परिचय। जी हमारे बच्चों क्या होता है, परिचय होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे क्या है हमारा, Man is a social being. मनुष्य क्या है, एक सामाजिक, सामाजिक व्यक्ति है या प्राणी है। जो मनुष्य है, जो मानव है, वह क्या है, एक सामाजिक प्राणी है। तो इंट्रोडक्शन में हम पढ़ते हैं तो जो मनुष्य हमारा क्या है, यहाँ सामाजिक प्राणी है। यानी कि वी लिव इन सोसाइटी, हम क्या करते हैं, समाज में रहते हैं। सोसाइटी मीन्स क्या होता है, समाज में हम रहते हैं। We live, we live in society, कहाँ रहते हैं हम, हम समाज में रहते हैं। Besides we have a close circle of friends, हम क्या करते हैं, हमारे चारों ओर ये एक क्लोज सर्किल ऑफ फ्रेंड्स, यानी मित्र का मित्र, जो जैसे आप कहीं भी जाते हैं तो वहाँ पर आप मित्र बनाते हैं, तो वहाँ पे एक क्लोज्ड फ्रेंड सर्किल होता है। For our, our, for our, our harmony, harmonious development we need company to friend, यानी कि जो हमारा एक गतिशील गतिशील सामाजिक डेवलपमेंट विकास है, वह कंपनी ऑफ फ्रेंड, जो कंपनी ऑफ फ्रेंड्स यानी फ्रेंड्स के कंपनी देने यानी कि मिलने से होता है, ठीक है, दोस्तों के मिलने से होता है। तो इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा क्या है कि नेम, एज एंड परसेंटेज, ठीक है, आगे चलते हैं। नेम हमारा क्या है, जैसे कि name Atul Gupta is my class fellow as well as best friend. जो अतुल गुप्ता है इज़ माई क्लास फेलो, मेरा सहपाठी है, as well as best friend, जैसा कि मेरा एक बहुत अच्छा फ्रेंड है या मित्र है, ठीक है। वह मेरा क्लासमेट भी है, मेरा सहपाठी भी है और एक अच्छा मेरा प्रिय मित्र भी है। He is about fifteen years, वह लगभग कितने साल का है, लगभग कितने, पंद्रह साल का है। ऑफ एज, एज के पंद्रह साल का है, ठीक है। His father, उसके पिता, is a famous doctor of this town, इस ज़िले के, इस ज़िले के या इस कस्बे के बहुत ही मशहूर क्या हैं, डॉक्टर हैं। क्या हैं, बहुत ही मशहूर डॉक्टर हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं, आगे हम क्या पढ़ते हैं मेरे प्यारे बच्चों, यानी कि उसके पिता क्या हैं, इस ज़िले के या इस टाउन के बहुत ही मशहूर क्या हैं, डॉक्टर हैं। आगे चलते हैं, हिज ड्रेस एंड हैबिट्स, उसकी ड्रेस और हैबिट्स, यानी कि अपने मित्र की ड्रेस और हैबिट्स के बारे में बता रहा है। His dress is always neat and clean, वह क्या करता है कि हमेशा नीट एंड क्लीन, एक साफ सुथरा कपड़ा धारण करता है या पहनता है। नीट एंड क्लीन मीन्स क्या होता है, साफ सुथरा, साफ सुथरा वह कपड़ा हमेशा पहनता है, ठीक है। He is punctual and regular in his work, वह, वह क्या है कि पंक्चुअल एंड रेगुलर, ठीक है, वह नियमित तरीके से अपने कार्य को करता है, ठीक है, वह अपने नियमित तरीके से वह अपने कार्य को करता है। He is an early riser, यानी कि वह सुबह बहुत जल्दी उठता है, सुबह में क्या करता है, जल्दी उठता है। He takes a regular morning walk, वह रेगुलर क्या करता है, सुबह वॉक करता है, क्या करता है, सुबह वॉक करता है यानी टहलता है। वह डेली सुबह में रेगुलर, रेगुलर तरीके से क्या करता है, टहलता है, ठीक है। He goes to temple daily, वह मंदिर क्या करता है, डेली जाता है। वह क्या करता है, मंदिर क्या करता है, डेली जाता है। He does not like tea instead, यानी कि वह चाय को पसंद नहीं करता है। क्या करता है? चाय को पसंद नहीं करता है। तो आप लोग मेरे प्यारे बच्चों सेंटेंस अपने से भी बना सकते हैं, इसमें लिख सकते हैं आपकी जैसी इच्छा, ठीक है। आप मेरे सेंटेंस को भी लिख सकते हैं, आप अपने द्वारा बनाए हुए सेंटेंस को भी यहाँ पे लिख सकते हैं इसमें, ठीक है। He is fond of fruits and milk. वह क्या करता है? वह मिल्क और फ्रूट्स को खाता है। क्या करता है? वह हमेशा मिल्क और फ्रूट्स को क्या करता है? वह ग्रहण करता है, ठीक है। आगे चलते हैं। His interest यानी कि his interest in games and sports and cultural activities. वह क्या करता है? गेम्स और स्पोर्ट की कल्चरल एक्टिविटीज़ में क्या करता है? इंटरेस्ट रखता है। इंटरेस्ट मीन्स क्या करते हैं? उसमें लगाव रखता है, ठीक है। इंटरेस्ट मीन्स क्या होता है? लगाव रखता है, ठीक है। He takes a keen, keen interest in games and sports. वह क्या करता है? वह इंटरेस्ट रखता है गेम्स और स्पोर्ट में। He is very good player of cricket. वह एक क्रिकेट का बहुत अच्छा प्लेयर है। क्या है? वह यह क्रिकेट बहुत अच्छा खेलता है, ठीक है। He is the captain of our college. वह मेरे कॉलेज का क्या है? कैप्टन है। क्या है? कैप्टन है। हमारे मेरे कॉलेज का क्या है? कैप्टन है। मेरे कॉलेज का क्या है? कैप्टन है। जो हमारी क्रिकेट टीम बनती है तो उसका कोई ना कोई क्या होता है? कैप्टन होता है। तो वह हमारे कॉलेज की टीम का क्या है? कैप्टन है। क्या है? कैप्टन है मेरे प्यारे बच्चों। तो आगे चलते हैं, आगे हम क्या पढ़ने, इसका इतना आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो अभी अभी एक बार और इसको बता देंगे तो अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। आगे चलते हैं, आगे क्या है हमारा? क्रिकेट टीम, हमारे कॉलेज की जो क्रिकेट टीम है उसका क्या है? वह कैप्टन है। तो आगे चलते हैं। He is also, he is also keenly interested in a cultural activities. वह क्या है कि वह कल्चरल एक्टिविटीज़ में भी क्या करता है? बहुत ही एक्टिव रहता है या इंटरेस्ट रखता है। कल्चरल एक्टिविटीज़ में क्या रखता है? इंटरेस्ट रखता है। His performance on stage is liked by all. उसकी जो परफॉर्मेंस है, जो उसकी परफॉर्मेंस है वह on stage is liked by all, सभी के द्वारा पसंद की गई। क्या की गई? पसंद की गई। He takes part in debates, debates and wins prize. वह क्या करता है? वह हमेशा प्राइस को विन करता है, यानी कि हमेशा इनाम का हकदार होता है। ही गुड क्वालिटीज, उसकी कुछ महत्वपूर्ण क्वालिटी, क्या उसकी क्वालिटी कौन कौन सी है? He is gentle, he is क्या है? वह साधारण है, जेंटल है मतलब काइंड पर्सन है। Kind, handsome and good looking. वह क्या है? दयालु है, हैंडसम मतलब सुंदर है और गुड लुकिंग, गुड लुकिंग है, अच्छा दिखता है। He is active and smart He respect and obey his teachers, यानी कि वह क्या है, एक्टिव है और स्मार्ट है। क्या है, स्मार्ट है और वह हमेशा एक्टिव रहता है। He respect and obeys his teachers, वह क्या करता है, वह टीचर्स की जो टीचर्स हैं हमारे, जो हमारे टीचर है उसकी क्या करता है, रिस्पेक्ट करता है और आज्ञा का पालन करता है, टीचर्स की आज्ञा का पालन करता है। He treats his classmates classmates like his own brothers. वह क्या करता है, जो हमारे क्लास में जो लड़के हैं, जो क्लास में साथ में हमारे पढ़ते हैं, सहपाठी हैं, उनको क्या करता है, अपने ब्रदर की तरह, अपने भाई की तरह ट्रीट करता है। He helps if someone ask for his help in remove in removing some difficulty in studies. वह क्या करता है कि सभी बच्चों की स्टडी करने में भी सहायता करता है। ठीक है, तो मेरे प्यारे बच्चों इसको समझ में आ रहा होगा, अच्छी तरीके से समझ लीजिए इसको। मैं एक बार फिर से बताने की कोशिश करूंगा। कंक्लूजन, कंक्लूजन निकालते हैं। He is a, he is a really an ideal boy. वह क्या है, एक वास्तविक में यह क्या है, एक आइडियल बॉय है। आप और कॉलेज, हमारे कॉलेज का। That, that is, that is why the principal and, यानी कि कि वहाँ के क्यों principal and all the teachers are very pleased with him. उसे क्या करते हैं, हमेशा आगे बढ़ने का सुझाव देता है, या उसे क्या करते हैं, उसको एक प्लीज्ड, प्लीज्ड विथ हिम, उसे क्या करते हैं, उसके साथ सहानुभूति रखते हैं। तो एक बार मोटे तौर पर और रख दीजिए, जैसे वहाँ पे फ्रेंड है तो फ्रेंड में क्या लिखेंगे, इंट्रोडक्शन लिखेंगे, name of age and percentage, his dress and habits, और क्या लिखेंगे मेरे प्यारे बच्चों, और his interested game and sport cultural activities में उसकी क्या रुचि है उसको पढ़ेंगे। उसके बाद his good qualities पढ़ेंगे, उसके बाद कंक्लूजन हम निकाल देंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों आशा करते हैं आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। कक्षा दस यानी क्लास टेंथ के राइटिंग लेटर के बारे में पढ़ने वाले हैं। लेटर में हम क्या पढ़ने वाले हैं उस टॉपिक को मैं बताऊंगा और आपको अच्छी तरीके से समझाने का प्रयास करूंगा। सबसे पहले हम जानेंगे टॉपिक क्या है, हमारा टॉपिक क्या है। तो टॉपिक अगर जान लेंगे तो हमें लिखने में क्या होगी, बहुत ही आसानी होगी। मेरे प्यारे बच्चों लिखने में क्या होगा, बहुत ही आसानी होगा। अगर हम टॉपिक को समझ जाते हैं तो बहुत ज़्यादा कठिन नहीं होता है लिखने में। जानते हैं, आगे चलते हैं। टॉपिक हमारा क्या है, योर एग्जामिनेशंस आर ओवर. आपके एग्जामिनेशंस ओवर हो गए हैं यानी कि समाप्त हो गए हैं। You want to rest and recreation. मैं क्या करना चाहता हूँ कि रेस्ट लेना चाहता हूँ एंड रिक्रिएशन, दोबारा अपने आप को तैयार करना चाहता हूँ। Write a letter to your uncle, अपने अंकल को एक पत्र लिखें। Lives in Shimla informing him, यानी कि जो क्या करते हैं शिमला, शिमला, शिमला में रहते हैं, यानी शिमला में रहते हैं, उन्होंने क्या करना है, इन्फॉर्म करता है डैट की You want to stay, you want to stay with him for a week, उनके साथ एक हफ्ते के लिए रुकने के लिए क्या करें, एक लेटर लिखना, एक पत्र लिखना है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे क्या करना है, सबसे पहले इस प्रकार के लेटर्स अगर कहीं पे आता है, जैसे आपको कहीं से रिक्वेस्ट करनी है तो वहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे पता लिखेंगे। क्या लिखेंगे, पता लिखेंगे, यानी कि एड्रेस को लिखेंगे। एड्रेस जैसे हम यहाँ पे लिख दिया कि ninety five, ninety five Sue Southern G T road Hapur fifth May, यानी कि आप जिस जिस डेट को लिख रहे हैं उस डेट को यहाँ पे डाल देंगे। आगे चलते हैं, हम किसको लिख रहे हैं, अपने अंकल को लिख रहे हैं, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, रिस्पेक्टेड अंकल। क्या लिखेंगे, रिस्पेक्टेड अंकल। क्या लिखेंगे मेरे बच्चों, रिस्पेक्टेड अंकल, रिस्पेक्टेड अंकल। अगर आप जिस पे भी लिख रहे हैं उसका भी यहाँ पे नाम लिख सकते हैं। एज you know, जैसा कि आप जानते हैं, माई एनुअल एग्जामिनेशंस, मेरा एनुअल एग्जामिनेशंस आर ओवर, समाप्त हो गया है। And I want to enjoy, यानी कि and I want to enjoy, मैं आनंद करना चाहता हूँ, यानी आनंद लेना चाहता हूँ, my holidays in rest and recreation, मैं अपनी छुट्टियों का रेस्ट ले, मैं छुट्टी अपनी छुट्टी में रेस्ट लेना चाहता हूँ और रिक्रिएशन अपने आप को क्या करना चाहता हूँ, सुधार करना चाहता हूँ अपने आप में, ठीक है। I want to stay with you, मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ at Shimla and want to enjoy the beautiful mountains and see the visit points of the city. मैं सिटी के बिजी में, सिटी में क्या करना चाहता हूँ, विजिट, विजिट मीन्स क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, भ्रमण। यहाँ पे जान लीजिए क्या होता है, भ्रमण होता है। माउंटेन मीन्स क्या होता है, पर्वत होता है, ठीक है। और ब्यूटीफुल मीन्स क्या होता है, सुंदर, सुंदर, सुंदर होता है। एंजॉय मीन्स क्या होता है, आनंद होता है। तो इसको आप लोग जान लीजिए। वांट मीन्स क्या होता है, चाहना होता है। रिक्रिएशन मीन्स क्या होता है, तैयार करना अपने आप को या खुशी देना, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप लोग जान लीजिए अच्छी तरीके से। आगे चलते हैं, हम क्या करना चाहते हैं, I want to stay with you, मैं आपके साथ रुकना चाहता हूँ। एट शिमला, शिमला में, एंड वांट टू एंजॉय, और मैं आनंद लेना चाहता हूँ, द ब्यूटीफुल माउंटेन्स, ये एक सुंदर सुंदर पर्वतों, और विजिट पॉइंट्स ऑफ सिटी, जो सिटी में अच्छी जो वस्तुएं हैं मैं उस पर क्या करना चाहता हूँ, विजिट करना चाहता हूँ। Besides it, it, it I want to, I want to take rest in your, your home, मैं क्या करना चाहता हूँ, आपके होम में, आपके घर में क्या करना, रेस्ट लेना चाहता हूँ। इन लैप ऑफ नेचर, मैं प्रकृति के इसमें क्या करना चाहता हूँ, आपके क्या करना चाहता हूँ मैं, होम मीन्स क्या होता है, घर होता है। बिसाइड्स मीन्स क्या होता है, बिसाइड्स मीन्स क्या होता है, बगल, आपके बगल जो भी पर्वत हैं या सिटीज़ हैं, मैं उनमें क्या करना चाहता हूँ, भ्रमण करना चाहता हूँ, ठीक है। In the lap of nature, in the lap of nature I shall reach you on tenth May. मैं क्या करूँगा, दस मई को, दस मई को आपके यहाँ मैं पहुँच जाऊँगा। कहाँ पहुँच जाऊँगा, दस मई को मैं यहाँ आपके यहाँ पहुँच जाऊँगा, ठीक है। दस मई को क्या करना है, पहुँच जाऊँगा। तो ये आप लोग अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। आगे फिर से पढ़ देते हैं एक बार, आप लोग को अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे किस लिए सबसे पहले ऊपर चलते हैं, हमें राइटिंग लिखना था, किसमें लिखना था, योर एग्जामिनेशन, आपका एग्ज़ाम पूरा हो गया है यानी समाप्त हो गया है, एग्ज़ाम ओवर हो गया है। ओवर मीन्स क्या होता है, समाप्त होना। क्या होता है, समाप्त होना। जो भी आप कार्य कर रहे हैं, ओवर मीन्स क्या होता है, समाप्त होना। You want to rest, आप रेस्ट ले सकते हैं, एंड रिक्रिएशन, रिक्रिएशन कर सकते हैं। Write a letter to your uncle, अपने अंकल को क्या लिखें, एक पत्र लिखें। Lives in a Shimla informing him that, Shimla में रुकने के लिए एक पत्र लिखें। और you want to stay, उनके साथ रुकने के लिए, with him for a week, एक हफ्ते के लिए उनके साथ रुकने के लिए आप क्या करें, रिक्वेस्ट कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ मैंने पता लिखा, क्या लिखा, पता लिखा। और उसके बाद रिस्पेक्टेड अंकल, जो भी चीज़ें उसको क्या किए, रिस्पेक्टेड अंकल हो गया। उसके बाद क्या किया, एज you know, जैसा कि आप जानते हैं, माई एनुअल एग्जामिनेशन, मेरा वार्षिक परीक्षा, are over, in want to enjoy my holidays, यानी कि मैं अपने जो छुट्टियां हैं उनको क्या करना चाहता हूँ, इंजॉय करना चाहता हूँ। और रिक्रिएशन, मैं उसमें रिक्रिएशन करना चाहता हूँ। I want to stay with you, मैं आपके साथ रुकना चाहता हूँ, एट शिमला पर, शिमला में, एंड वांट टू इंजॉय, मैं इंजॉय आनंद लेना चाहता हूँ, the beautiful mountains and see the, see the visit, visit points of city, मैं सिटी में भ्रमण करना चाहता हूँ और सिटी को देखना चाहता हूँ। Besides it I want to take rest, मैं रेस्ट लेना चाहता हूँ, इन your, your home, आपके घर में, in the lap of nature, प्रकृति के बीच में। I shall reach you on tenth May, मैं आपके पास क्या करूँगा, दस मई को पहुँचूँगा, ठीक है। वी बेस्ट रिगार्ड्स, आपके बेस्ट रिगार्ड्स में क्या हो, बेस्ट रिगार्ड्स मीन्स क्या होता है, बेस्ट रिगार्ड्स मीन्स क्या होता है, आपका आशीर्वाद से। योर लवली, आपका प्रिय, प्रिय आपका जो भी हो, आपका भतीजा, आपका कुछ भी हो सकता है। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, यहाँ पर अपना क्या लिख देंगे, नाम लिख देंगे। क्या लिख देंगे, नेम लिख देंगे। क्या लिख देंगे, नेम लिख देंगे, जिससे कि आप लोगों को समझ में आ जाए कि उनको समझ में आया किसने भेजा है। जबकि नेम जरूरी होता है मेरे बच्चों, इसको आपको छोड़ना नहीं चाहिए। जैसे मैंने यहाँ पे एक्स एक्स लिख दिया है, तो आप लोग यहाँ पे एक्स वाई जेड मत लिखिएगा, यहाँ पे क्या लिख देंगे, आप लोग क्या लिख देंगे, अपना नाम लिखेंगे, ठीक है, अपना नाम लिखेंगे, अपने पिताजी का नाम लिख सकते हैं। तो यहाँ पे उसके अलावा कुछ नहीं लिखना है कि आप लोग भी एक्स वाई जेड लिख दें लेटर लिखते समय। तो आपको यहाँ पे अपना नाम लिखना है। अगर आपका एग्ज़ाम में ऐसे फॉर्मेट पूछना है, पूछता है, जैसे आपके टेंथ के एग्ज़ाम में क्या होता है मेरे बच्चों, टेंथ एग्ज़ाम में क्या होता है कि आपको वहाँ पे फॉर्मेट पूछता है कि आप राइटिंग जो लेटर है उसका फॉर्मेट लिखिए। फॉर्मेट कैसे लिखेंगे, तो यही तरीका है लिखने का फॉर्मेट, और अच्छी तरीके से आप लोग इसी तरीके से लिख लीजिएगा। तो आप लोग आशा करते हैं समझ में आ गई होगी वीडियो। अगर समझ में आ गई तो इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो राइटिंग लेटर मैं आप लोग क्या बताऊंगा, जी हाँ मेरे प्यारे बच्चों, आज मैं कक्षा दस की राइटिंग लेटर के बारे में बताऊंगा। क्या बताऊंगा, राइटिंग लेटर के बारे में बताऊंगा, जो कि क्लास टेंथ की है। किसकी है, क्लास टेंथ की है राइटिंग लेटर। राइटिंग लेटर के बारे में बताऊंगा किस टॉपिक पे हमें लेटर लिखना है और कैसे लिखना है, मैं उसको आपको डिस्कस करूंगा और अच्छी तरीके से मैं बताऊंगा, ठीक है। तो आगे चलते हैं। राइट अ लेटर, एक पत्र लिखें। क्या लिखें, एक पत्र लिखें। योर फ्रेंड इनवाइटिंग हिम। अगर आप ये जो टॉपिक हम दे रहे हैं, अगर आप ये टॉपिक समझ गए तो लेटर लिखना बहुत ही आसान हो जाएगा आपके लिए। क्या हो जाएगा, बहुत ही आसान हो जाएगा लेटर लिखना। आप लोग बस टॉपिक को समझ लीजिए और अच्छी तरीके से इसको पढ़ लीजिए, ठीक है। Write a letter to your friend in visit in in waiting, ठीक है। Write your friend in inviting him to attend your birthday party. क्या करना है इसमें, इनवाइटिंग करना है, इनवाइट करना है बर्थडे पार्टी को। बर्थडे पार्टी में आपको अपने फ्रेंड को इनवाइट करने के लिए एक लेटर लिखेंगे। इनवाइट करने के लिए क्या करेंगे, एक लेटर लिखेंगे। आपका जैसे बर्थडे पार्टी है तो उसको इनवाइट करने के लिए एक हम क्या लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे मेरे प्यारे बच्चों, राइटिंग लेटर लिखेंगे। अब सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, आप पता लिखेंगे। क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे पता, यानी कि एड्रेस। इसको क्या कहेंगे, एड्रेस, ठीक है, एड्रेस लिखेंगे यहाँ पे। जैसे कि आपका एड्रेस कहाँ है, forty seven Shiv Shakti Bhawan, forty seven Shiv Shakti Bhawan, G T road, Ghaziabad, ten दिसंबर दो हज़ार, कुछ भी आप यहाँ डाल सकते हैं। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, पता लिखेंगे। जैसे आप यहाँ पे कुछ भी पता लिख सकते हैं अपने इच्छा अनुसार, जो भी आपका पता होगा वहाँ पे आप लिख सकते हैं। इच्छा अनुसार नहीं, आप जहाँ रह रहे हैं वहाँ का पता लिखिएगा मेरे प्यारे बच्चों। तो यहाँ पे आप जिस स्थान पर रह रहे हैं वहाँ का पता लिख दीजिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, कैसे लिखेंगे। सबसे पहले माय डियर रामू, क्या लिखेंगे यहाँ पे, माय डियर रामू, यानी कि जिसको आप लिख रहे हैं उसका नाम भी यहाँ पे आप लिख सकते हैं। मेरे पे क्या बच्चे लिख सकते हैं, उसका नाम भी यहाँ पे आप लिख सकते हैं। अब आगे पढ़ते हैं। I hope you must not have forgotten that. I hope, मैं आशा करता हूँ कि you must not have forgotten that, इसे आप भूलेंगे नहीं कि आप इसे भूलेंगे नहीं। मैं जो कर रहा हूँ कि आप, मैं आशा करता हूँ कि आप इसे भूलेंगे नहीं। दैट की मैं my birthday party, my birthday party falls on twenty eight of this month, यानी कि इस महीने की अट्ठाईस तारीख को मेरा बर्थडे है। क्या है? मेरा बर्थडे है अट्ठाईस तारीख को। क्या है? इस महीने के अट्ठाईस तारीख को मेरा क्या है? बर्थडे है। My parents, brother and sister wish to celebrate it with great pomp pomp of show, यानी कि मेरे मेरे पेरेंट्स, मेरे माता पिता, भाई और sister wish to celebrate it with great pomp of show. एक एक अच्छे शो के दौरान, अच्छे शो में, एक अच्छे शो में क्या करेंगे, यानी कि यहाँ फिर से देख लीजिए आप, my parents, brother and sister wish to celebrate it with great pomp and show, यानी कि क्या करेंगे, एक अच्छे तरीके से क्या करेंगे, सेलिब्रेट करेंगे, एक सेलिब्रेट करेंगे और अच्छी तरीके से सबको इनवाइट किए हैं। तो it will be celebrate at four P M at our residence, यानी कि मैं इसे क्या करूँगा, मैं करूँगा सेलिब्रेट, कब करूँगा, चार पी एम, यानी कि चार पी एम शाम को एट our resident, मैं जहाँ रह रहा हूँ अपने घर पर, कहाँ पे, अपने घर पर मैं इसे सेलिब्रेट करूँगा। I have invite many of my friends, मैंने बहुत से अपने मित्रों को क्या किया है, इनवाइट किया है। इनवाइट मीन्स क्या होता है, आमंत्रित। क्या होता है, आमंत्रित। क्या होता है, इसमें आप लोग मीनिंग हम बताते चलेंगे, मीनिंग बताते चलेंगे कि आप लोग अच्छी तरीके से समझ लीजिए। मीनिंग मीन्स क्या होता है, रेजिडेंट मीन्स आप जहाँ रह रहे हैं, आप जहाँ रह रहे हैं वहाँ क्या होता है, रेजिडेंट, उसे हम क्या कहेंगे, रेजिडेंट। आप जहाँ प्रेजेंट टाइम में रह रहे हैं। Our means हमारे, क्या है, हमारे। और मीन्स क्या होता है, हमारे। मेरे बच्चों क्या होता है, हमारे। फ्रेंड्स मीन्स क्या होता है, मित्रगण। क्या होता है, मित्रगण, ठीक है। ये आप लोग समझ लीजिए अच्छी तरीके से, ठीक है। और जो है मीनिंग आप लोग सेलिब्रेट जैसे हो गया, सेलिब्रेट मीन्स क्या होता है, क्या होता है, खुशियाँ मनाना। क्या होता है, खुशियाँ मनाना, ठीक है, खुशियाँ मनाना, ठीक है। यहाँ पर जाए खुशियाँ मनाना। और बहुत ही, बहुत ही कठिन इसमें मीनिंग्स नहीं दी गई है, तो चलिए आगे चलते हैं। I have invited many of my friends, many of my invited, many means बहुत, बहुत सारे, ठीक है, बहुत सारे फ्रेंड्स को मैंने इनवाइट किया है। Many of whom are known to you well, यानी कि उसमें से, उसमें से आप भी एक हैं, उसमें से आप भी एक होंगे, उसमें से आप भी एक क्या होंगे, इनवाइट करने में से आप भी एक होंगे, ठीक है। तो यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, आगे क्या है हमारा, A presence will add too much, यानी कि योर प्रेजेंस आपकी उपस्थिति, यानी कि योर मीन्स क्या होता है आपकी, योर मीन्स क्या होता है आपकी, प्रेजेंस मीन्स क्या होता है उपस्थिति, क्या होता है उपस्थिति। मेरे पास जो क्या होता है उपस्थिति होता है। Will add too much to our pleasure, यानी कि विल ऐड, ऐड मीन्स क्या होता है कि मेरे अंदर क्या करेंगे आप, बहुत अधिक खुशी को ऐड करेंगे आप अगर हमारे बर्थडे पार्टी में क्या होंगे, अगर शामिल होंगे। प्लेजर मीन्स खुशी, यानी अगर आप हमारे बर्थडे पार्टी में अगर शामिल हो जाएंगे तो मुझे क्या होगी, बहुत खुशी होगी। क्या होगी, बहुत खुशी होगी। All of us will be anxiously, यानी कि anxiously waiting for your arrival, यानी कि ऑल ऑफ अस, हम जानते हैं कि, हम सभी जानते हैं कि will be एनेक्सियल, एनेक्सियली, हम जान, हम जानकर हम बहुत चिंतित रहेंगे। वेटिंग फॉर योर अराइवल, आपके यहाँ आने तक हम बहुत क्या रहेंगे, चिंतित रहेंगे। ठीक है, आपके यहाँ तक आने तक मैं बहुत चिंतित रहूँगा, जब तक आप यहाँ पे नहीं आएंगे मैं बहुत चिंतित रहूँगा। योर सिंसियरली, योर सिंसियरली मतलब आपका मित्र या आपका प्रिय, आपका सिंसियरली, यहाँ पे अपना नाम लिख सकते हैं जो भी आपका नाम होगा। ठीक है, आप यहाँ पे अपना नाम लिख देंगे। तो मेरे बच्चों एक बार फिर समझ लीजिए मैं क्या लिखा हूँ, किस तरीके पढ़ा हूँ। तो पहले मैं क्लास टेंथ की क्या पढ़ा हूँ, लेटर राइटिंग पढ़ा हूँ। इस लेटर राइटिंग में आपको क्या लिखना है, write a letter to your friend in inviting him to attend your birthday party, यानी कि अपने बर्थडे पार्टी में जिसने इन्वाइट किया, इनवाइट कर रहा हूँ, जिसमें आपकी उपस्थिति होना अनिवार्य है। इस पर एक पत्र लिखना है। सबसे पहले यहाँ आपको क्या लिखना है, पता लिखना है। क्या लिखना है मेरे प्यारे बच्चों, पता लिखना है। और यहाँ पे क्या लिखना है, माय डियर रामू, जिसको आप लिख रहे हैं। और उसके बाद आप यहाँ पे सारी कहानी को लिख देंगे, जो भी जैसे भी आप करना चाहेंगे। जैसे यहाँ पे आप जिस डेट को आपका बर्थडे है उसको लिख देंगे। अगर आप लोग टेंस जानते होंगे, ट्रांसलेशन जानते होंगे, तो आपको इसको आज समझने में बहुत ही आसानी हो रही होगी। तो आप लोग क्या करिए, सबसे पहले मैं आप लोग को ट्रांसलेशन बस स्टार्ट करने वाला हूँ, आप लोग बने रहिए, मैं स्टार्ट करूँगा अच्छी तरीके से, ठीक है। तो उसको भी बताऊँगा। तो यहाँ पे आप अच्छी से जान लीजिए। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे आपका लिख देंगे इस तरीके से। तो आशा करते हैं वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आते है तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। थैंक यू फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत।